ओम शांति।
अज्ञानी लोग आठ घंटा नींद करते हैं, तुम्हारी नींद आधी होनी चाहिए, चार घंटा नींद बस। जब तक खुद को नहीं समझाएंगे ना, तब तक ये Neend ko Jeetne वाला नहीं बन पाते। कोई आपको कहेगा अरे आपको चार घंटे सोना, तो आप सो पाओगे चार घंटे बस। आदत खुद को डालनी पड़ती है, क्योंकि पहले खुद को समझाना पड़ता है कि मैं योगी हूं या मैं भोगी हूं, कौन हूं मैं। नींद का प्रोसेस फिर वैसे ही होगा। कर्म योगी हो ना, रात को दस बजे सो जाओ, दो बजे उठो, शिव Baba को याद करो। अच्छा दो बजे नहीं उठ सकते तो तीन बजे उठो, चार बजे उठो। वह फर्स्ट क्लास समय है, शांति, एकदम शांति रहती है। सभी अशरीरी बन जाते हैं उस समय, सभी अशरीरी, सब एकदम सन्नाटा। उस समय सन्नाटा बहुत होता है, जैसे कि मूल वतन हो जाता है। मैं सब ने शरीर छोड़ दिए, मूल वतन हो गया, आत्माएं सारी शांत सूप अवस्था में है, तो मूल वतन हो जाता है। जैसे ऐसे लगता है जैसे सब मरे पड़े। उस समय तुम Baba को याद करेंगे ना, तो फिर वह याद पक्की हो जाएगी। अब ये सब याद करने का चार्ट ये अपने लिए है। मान लो मैंने दो बजे उठना है तो मुझे किसी को बताना थोड़ा है, अरे मैं ना दो बजे उठती हूँ ना, कि क्या किसको ढिंढोरा पीट रहे हैं हम, अरे मैं ना इतने बजे उठ जाती हूँ ना, मैं तो बातों बातों में अच्छा थके थके से, ओ मैं ना ढाई बजे उठ जाती हूँ ना, ढाई बजे उठ, माना हर बात में आपका वही पॉइंट आएगा कि मैं कितने बजे, वो सबको पता होगा कि कितने बजे उठ रहे हैं। और अमृत वेला फिर भी नहीं उठ जाने के बाद भी नहीं उठे। आंखें अगर बंद हो रही हैं, चिंतन अगर चल नहीं रहा है श्रेष्ठ, तो फिर ये उठना थोड़ा है, ये तो सोए पड़े हो। पहले बेड पे सोए थे, अभी बैठे बैठे सो रहे हो। नींद तो नींद है। अब बच्चे को उठाते ना स्कूल ले जाने के लिए, अब बच्चे की नींद पूरी नहीं होती, उसको सब उठाया जाता है, चल नहाने जा, चल स्कूल जाना है। बेचारा ऐसे आंख खुल नहीं रही होती, मुंह खुला हुआ होता है, उसकी माँ उसको ऐसे ऐसे ब्रश ब्रश करा देती है और फिर बैठा देती है, वो वहीं सो जाता पंद्रह मिनट। अब क्या वो बच्चा उठा हुआ है? यही हालत है। कहने को आप हम तो दो बजे उठ गए, तीन बजे उठ गए, पर उठना माना बुद्धि से उठने की बात हो रही है। जब तक खुद से ही नहीं बात करोगे तो ये तो जबरदस्ती का सौदा हो जाता है, और जबरदस्ती का सौदा ज्यादा दिन तक नहीं चलता। आप गए हो क्या मिलिट्री में भर्ती होने, सेना में भर्ती होने गए हो? क्यों नहीं गए? क्या आपको देश से प्यार नहीं? पर पहले ही चिंतन आता है, क्या ट्रेनिंग, उनकी इतनी हार्ड ट्रेनिंग होती है, वो भी राज दुलारा ही होता होगा, उसकी माँ भी उसको पुचकार पुचकार के उठाती होगी, और वहां पे तीर की तरह इतने दिन की ट्रेनिंग होती है, सीधे कर देते हैं उन्हें। अब वो क्या बन गए? क्या वो ह्यूमन बीइंग नहीं है? क्या वो मनुष्य नहीं है? मतलब चिंतन तो देखो ना, कुछ तो लेके जाओ कि अगर आपको अपने शरीर पर या किस चीजों पर जीत पानी है, उनको कोई तकलीफ नहीं होती होगी, उनके नहीं फ्रैक्चर फ्रैक्चर होते होंगे, या वो ऐसे बंदूक लेके अभी भी खड़े हैं।
उन्होंने Neend ko जीता हुआ है। क्या उनको उसका फल नहीं मिलेगा? मिलेगा, मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? भगवान देख रहा है उनका पार्ट भी मिलेगा। लेकिन हमको इतनी सहजता से हर चीज मिल रही है, फिर भी हम अपनी नींद को ही नहीं जीत पा रहे हैं। और जिस Neend ko जीतना भी हमें अपने पुरुषार्थ के लिए ही है, भगवान के लिए नहीं। आप जीत रहे हो कि आप अगर उठ रहे हो तो आप भगवान के लिए उठ रहे हो, कोई ये भी अपने लिए है कि जो हमने विकर्म हमसे हुए हैं तिरसठ जन्म में, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ, क्योंकि अनजाने में अज्ञानता में कुछ तो ऐसा कर्म किया है जो इतनी सारी चीजें हमारे साथ जुड़ी पड़ी हैं। तो सारा लेखा जोखा आपको इस अंतिम जन्म में पता पड़ता है, तो उसके लिए आप योग कर लें और ज्ञान वाली बुद्धि बना लें, जिससे आपके आज के कर्म अच्छे हो जाएं। ज्ञान युक्त बुद्धि हो जाए तो हमारे कर्म आज के भी सुधर जाएं। अब आज की भी ज्ञान युक्त बुद्धि नहीं है तो आज के भी कर्म नहीं सुधर रहे हैं, तो उसका भी बोझा साथ साथ चलेगा। तो ज्ञान किस लिए दिया Baba ने? आपका अपना ये वाला जन्म भी अच्छा हो जाए, ज्ञान तो इसीलिए दिया है ताकि आपका योग भी अच्छा लगे। तो अगर हम यही नहीं समझ पा रहे हैं कि हम यह करने क्या आए हैं, हमारा जन्म किस लिए है या हम किस लिए पैदा हुए हैं, पहले ये सोचते, अब तो सारी डिटेल पता है ना, फिर भी हमें ये नहीं पता कि हमारा ये जो जन्म है ये सफल कैसे होएगा। तो तुम्हारी नींद तो आधी होनी चाहिए, वो अगर आठ घंटा कहते हैं तो तुम्हारी तो चार घंटे में पूरी हो जानी चाहिए। अब इसकी करनी पड़ती है प्रैक्टिस, आज से नहीं हो जाएगी, ये पीछे आना पड़ता है धीरे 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 धीरे। कुछ नहीं है, अगर आठ घंटा आप अपनी वो वाली सर्विस करते हो, ये भी अपना चिंतन श्रेष्ठ बनाते हो, जितना ज़्यादा व्यर्थ चलता उतना आपका समय वेस्ट हो जाता है और जो आप सोचते हो वो सफल नहीं हो पाता, जितना ज़्यादा व्यर्थ चलाओगे, क्योंकि आप एक संकल्प रचते हो उसके साथ सौ व्यर्थ संकल्प आ जाते हैं, तो आपका जो श्रेष्ठ संकल्प है वो दब जाता है, तो आपको उसमें से फिर वापस निकालना पड़ता है उस श्रेष्ठ संकल्प को, तो मेहनत लगती है। तो वो समय फर्स्ट क्लास है, एकदम शांति रहती है, सभी अशरीरी बन जाते हैं। उस समय सन्नाटा बहुत होता है, जैसे कि मूल वतन हो जाता है, ऐसे लगता है जैसे सब मरे पड़े हैं। उस समय तुम Baba को याद करेंगे ना तो फिर वह याद पक्की हो जाएगी। अमृत वेले की याद अच्छा असर करती है।
अच्छा, ओम शांति।